नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे पोलैरिटी क्या होती है वेल्डिंग के अंदर और इससे रिलेटेड जो टर्म है उनकी बात करेंगे। तो पोलैरिटी क्या है, पोलैरिटी होती क्या है? पोलैरिटी का अर्थ होता है इलेक्ट्रिक करंट के चलने की दिशा। अब ये जो है डीसी वेल्डिंग में ही यूज़ की जाती है, यानी कि हमें पता है जो डीसी वेल्डिंग सेट है उसके पास दो टर्मिनल होते हैं, प्लस और माइनस। माइनस को हम जो है किसी को भी प्रोवाइड कर सकते हैं, मान लीजिए हम जॉब को प्रोवाइड करते हैं, प्लस को हम जो है मान लीजिए इलेक्ट्रोड को दे देते हैं। इसी तरह से हम इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो पोलैरिटी क्या है, प्लस और माइनस जो है वो जो भी इलेक्ट्रोड को प्रोवाइड करना, इलेक्ट्रिक करंट के चलने की दिशा को जो है चेंज हम कर सकते हैं। जॉब को हम पॉजिटिव कर सकते हैं, नेगेटिव भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रोड को भी पॉजिटिव दे सकते हैं, टर्मिनल के साथ जोड़ सकते हैं, नेगेटिव के साथ भी जोड़ सकते हैं। लेकिन ये डीसी वेल्डिंग में ही किया जाता है, ये ध्यान रखना है। सीधी पोलैरिटी क्या है, यानी कि इसको हम स्ट्रेट पोलैरिटी बोलते हैं, वो क्या होती है? इस पोलैरिटी में जो इलेक्ट्रोड है वो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट होता है। अब जैसे जो इलेक्ट्रोड है अगर हम उसको क्या करें, नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दें, और जो जॉब है उसको पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दें, जो जॉब है यानी कि वर्क पीस है उसको पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दें डीसी वेल्डिंग सेट के अंदर ही, तो वो सीधी पोलैरिटी होती है। अब सीधी पोलैरिटी का यूज़ कहाँ किया जाता है? तो सीधी पोलैरिटी जो होती है वो वहाँ पर यूज़ की जाती है जहाँ पर हमें लगभग 34% जो तापमान है इलेक्ट्रोड पर चाहिए, यानी कि कम तापमान इलेक्ट्रोड पर चाहिए और ज़्यादा तापमान हमें जॉब पर केंद्रित करना होता है, यानी कि जो वर्क पीस है उस पर ज़्यादा तापमान लगभग 66% हमें वहाँ केंद्रित करना है, इलेक्ट्रोड के ऊपर ताप हमें कम रखना है, तो वहाँ पर हम सीधी पोलैरिटी का यूज़ करते हैं। इसी तरह से रिवर्स पोलैरिटी क्या होती है वो हम जान लेते हैं। सीधी पोलैरिटी हमने देखी, इसके बिल्कुल उल्टी रिवर्स पोलैरिटी होती है। इसमें जो इलेक्ट्रोड है उसको हम पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर देते हैं, जो इलेक्ट्रोड है उसको पॉजिटिव से कर देंगे और जो जॉब है वर्क पीस है उसको नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। तो उससे होगा क्या, ये जो ताप है ये भी हमारा रिवर्स हो जाएगा। यहाँ पहले जॉब पे आ रहा था ज़्यादा, जो तापमान बन रहा था, हीट ज़्यादा बन रही थी, इलेक्ट्रोड पर कम बन रही थी, लेकिन इसमें क्या होगा, अधिक ताप जो है इलेक्ट्रोड की तरफ पैदा होता है। तो अकॉर्डिंग टू कंडीशन इनको यूज़ किया जाता है, इनका इस्तेमाल किया जाता है। आर्क लेंथ क्या होती है? जब हम वेल्डिंग करते हैं, जॉब बनाते समय जो वेल्डिंग रोड की टिप से पिघलती धातु के तल की दूरी को आर्क की लंबाई कहते हैं। जैसे यहाँ पर हम एक इलेक्ट्रोड ले लेते हैं, मान लीजिए इलेक्ट्रोड है, और यहाँ पर हम ले लेते हैं एक वर्क पीस ले लेते हैं, यहाँ पर हम इसको जोड़ रहे हैं बीच से, मान लेते हैं कि ये अलग पीस है, ये अलग पीस है। तो ये जो यहाँ पर पिघलनी स्टार्ट होती है धातु, तो यहाँ पर हम वेल्डिंग कर रहे हैं। अब जो वेल्डिंग रोड है इसकी जो टिप है, यानी कि ये जो चीज़ है इसकी टिप बिल्कुल, और जो पिघलती धातु के तल है ये जो है, इनके बीच की दूरी, अब ये जब यहाँ पर आर्क क्रिएट होती है तो यहाँ इसको आर्क की लंबाई कहते हैं, ये आर्क लंबाई कहलाती है। अब इसी के अंदर हम ले लेते हैं कि साधारण आर्क क्या होती है। आर्क की लंबाई हमने देखी, साधारण आर्क क्या होती है। जब इलेक्ट्रोड और जोब के तल के केंद्र की दूरी, यानी कि अब हम इलेक्ट्रोड की टिप भी समझ चुके हैं, जोब के तल भी समझ चुके हैं, जो पिघलती हुई धातु है उसका तल जो है, सरफेस जो है, तो वहाँ तक की जो दूरी है अगर इलेक्ट्रोड के व्यास के लगभग हो, यानी कि जो इलेक्ट्रोड है उस, अब हमें पता है इलेक्ट्रोड जो सर्कुलर शेप में होता है, अगर इनकी दूरी इतनी ही हो जितना ये डायमीटर है, अगर इसको थोड़ा बड़ा करके देखें इस तरह से, ये जो डायमीटर होता है, ये जो डायमीटर है और जो वर्क पीस है, इनके बीच की जो दूरी हो इसी व्यास के लगभग हो, इसी व्यास के जो हम यहाँ पर दिखा रहे हैं इसी व्यास के लगभग हो, तो वो साधारण आर्क कहलाती है। लंबी आर्क क्या होती है? जब वेल्डिंग रोड के टिप की पिघली हुई धातु के तल से दूरी वेल्डिंग रोड यानी वेल्डिंग तार के व्यास से ज़्यादा हो, अब यही जो दूरी है अगर इस व्यास से, इस डायमीटर से ज़्यादा हो जाए तो लंबी आर्क वहाँ पर हम उसको बोल देंगे। इसी तरह से हम बात कर लेते हैं छोटी आर्क क्या होती है। जब वेल्डिंग रोड के टिप से लेकर जोब के तल की दूरी वेल्डिंग रोड के व्यास से कम हो, इसमें जैसे छोटी आर्क है तो कम होनी चाहिए दूरी, लंबी आर्क है तो ज़्यादा होगी जो व्यास से अगर हम देखें, साधारण आर्क में लगभग व्यास के बराबर होगी। तो इन तीनों आर्क को आप समझ सकते हैं। इलेक्ट्रोड के ऊपर एक लेप चढ़ा होता है, उस परत को क्या कहते हैं? उस परत को हम बोलते हैं फ्लक्स। जैसे ये इलेक्ट्रोड है, इसके ऊपर एक लेप चढ़ाया जाता है, आपने इलेक्ट्रोड देखा होगा, उसके ऊपर एक परत देखी होगी, तो ये जो होता है इसको हम बोलते हैं फ्लक्स। और ये जो तार होती है इसको क्या बोलते हैं? ये इलेक्ट्रोड होता है। फ्लक्स काम क्या करता है ये हमें बताना है। अब जो फ्लक्स होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करता है। ये जो हवा में उपस्थित ऑक्सीजन होती है उसको वेल्डिंग जॉइंट के संपर्क में नहीं आने देता, जिससे वेल्डिंग जॉइंट अच्छा बनता है। अगर ऑक्सीजन संपर्क में आएगी तो उससे क्या बनते हैं, मेटल ऑक्साइड बन जाते हैं। मेटल ऑक्साइड जो है जॉइंट को स्ट्रॉन्ग नहीं बनने देते, तो इसलिए फ्लक्स काम करता है, ऑक्सीजन को दूर ही रखता है वेल्डिंग जॉइंट से। अब बात कर लेते हैं फिलर रोड क्या काम करती है, क्यों इस्तेमाल की जाती है। अब देखिए जब दो धातुओं को जोड़ा जाता है तो जोड़ का जो खाली स्थान है, अब देखिए दो जो धातु हैं, मान लीजिए एक ये है एक ये है, हम इनको यहाँ से पिघला रहे हैं। अब इनमें इतनी ये पिघलती नहीं कि इस खाली स्थान को भर सकें, अच्छी तरह से एक जॉइंट बन सके, तो इसलिए फिलर रोड का इस्तेमाल किया जाता है। फिलर रोड को डाल के इसको अच्छी तरह से एक जॉइंट बना दिया जाता है, तो ये फिलर रोड का इस्तेमाल होता है। मैनुअल ऑफ वेल्डिंग जो है फ्यूज़न होती है या फिर जो नॉन फ्यूज़न होती है। यहाँ पर आर्क वेल्डिंग है तो ये ठीक कर लीजिए। मैनुअल आर्क वेल्डिंग जो है वो फ्यूज़न टाइप है जो नॉन फ्यूज़न। अब हमें पता है आर्क वेल्डिंग में आर्क क्रिएट होती है और पिघलती हैं धातु, फ्यूज़ होती है, तो ये फ्यूज़न टाइप होता है जो मैनुअल आर्क वेल्डिंग होती है जो हम हाथ के साथ करते हैं। पोलैरिटी का इस्तेमाल कौन सी वेल्डिंग में नहीं होता? तो डीसी वेल्डिंग में तो होता है, एसी वेल्डिंग में नहीं होता। क्यों? क्योंकि एसी वेल्डिंग के अंदर जो है इस तरह से हमारी जो है हमें पता है एसी वेल्ड जो सप्लाई है इस तरह से होती है। डीसी में जो है प्लस माइनस दे सकते हैं पोलैरिटी, लेकिन इसमें हम नहीं दे सकते क्योंकि ये फेस चेंज करती रहती है। प्लस माइनस मान लें ऊपर प्लस नीचे माइनस, इस तरह से ये फेस चेंज करती रहती है, तो इसलिए पोलैरिटी का इस्तेमाल एसी वेल्डिंग में नहीं हो सकता। बात कर लेते हैं रेक्टिफायर क्या होता है। ये एक ऐसा वेल्डिंग सेट है जो एसी सप्लाई को डीसी सप्लाई में बदलता है, यानी कि एसी को डीसी में बदलना वो क्या होता है, रेक्टिफायर का काम होता है। कौन सी वेल्डिंग में पूरक धातु का गलनांक जोड़े जाने वाली धातु से कम रखा जाता है? अब हमने दो तरह की वेल्डिंग पढ़ी थी, ऑटोजीनियस वेल्डिंग और एक थी हिटेरोजीनियस वेल्डिंग। तो हिटेरोजीनियस वेल्डिंग के अंदर ही ये होता है कि जो पूरक धातु होती है उसका जो गलनांक है जोड़े जाने वाली धातु से कम रखा जाता है। हिटेरोजीनियस वेल्डिंग इसका आंसर होगा। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चन हमने लिए और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।